मुझे यकीन है कि वे किसी तरह पैदा होते हैं लेकिन बेशक सीखा जा सकता है मैं टाइगर वोड्स की तरह गोल्फ खेलना शुरू कर सकता हूँ केवल एक चीज जो मुझे टाइगर वोड्स जैसा बनाती है वो है इच्छा और दोहरा आव हाँ बार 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 दोहराना इसलिए जब आप पब में जाते थे या बैट कर अपना पसंदीदा टीवी कारेक्रम देखते थे तब मैं चार्ट्स देखा करता था हर रोज टाइगर वोड्स जैसे उन्होंने गोल्फ के बारे में इमानदारी की एक नई लहर पैदा की जब बाकी सब कलब में जाते थे तब वो प्रैक्टिस करते थे जिसने गोल्फ खेल के ब्रदी एक नई तरह की गती पैदा की उन्होंने एक नई तरह की मानसिक्ता का मार्क प्रशस्त किया जो ट्रेडर बाजार की खाईयों में युद करना चाते हैं उन्हें इसके बारे में इमानदार होना होगा नहीं तो बस डीमेट अकॉंट खोलो और तुम एक के बाद एक उड़ाते जाओगे इसलिए अपने आपको ट्रेडर कहना आसान है लेकिन उस तरह तक पहुचना बहुत मुश्किल है जहां आप लगातार मुनाफ़ा कमाते रहते हैं और कोई शॉटकट नहीं है इसके लिए आप एक किताब नहीं खरीच सकते आप एक कोर्स में शामिल नहीं हो सकते आपको कुछ भी सिखाया नहीं जा सकता मैं आपको कुछ भी सिखा नहीं सकता आपको स्वयम ही तुद को सिखाने का फैसला करना होगा मैं आपको मार्क दर्शन कर सकता हूँ, लेकिन आखिरकार आप, जीवन के किसी भी प्रयास में, चाहे वह थेल हो, राजनीती हो या शिक्षा, आपको इसे स्वयम करना होगा, और यही 99 प्रतिशत ट्रेडर्स को एक प्रतिशत ट्रेडर से अलग करता है, जो वास्तव में सप अपने देखते हैं और अपने लक्ष प्राप्ती के लिए जाते हैं, यही परेटो प्रिंसिपल है, यह पूरी तरह से दिमाग के धाचे पर निर्भर करता है, क्या आप किसी चीज से भागते हैं, आप किसी की और भागते हैं, असफलता आपके लक्ष को प्राप्त करने के लिए एक मनोहर समर्थक है इसलिए असफलता का उपयोग करें डरें असफलता से बहुत डरें और आप सफल हो जाएंगें दुनिया में सबसे सफल दिमाग वे अपना अकाउंट खाली होने की सोच से ही बहुत डरते हैं और वे दुगनी मेहनत करते हैं क्योंकि उन्हें मालूम है यहाँ पर कोई जादूई दवाई नहीं है यहाँ लास वेगस में एंड्रिव अगासी नामप एक निवासी है और मेरे लिए वो एक जबरदस प्रेणा था जब वो टैनिस की दुनिया में नमबर वन से फिसल कर नमबर 173 पर आ गया और फिर वह फिर से नमबर वन पर आ गया एक मातरक तरीका जिसके द्वारा आप ये कर सकते हैं वो है सच्चा धैरिया और दुर्ड संकल्प जिस सर्जन का अभी आपने इंटर्व्यू लिया है डेविड पॉल उन्होंने मुझे ट्रेडिंग के बारे में एक बहुत महत्वपूर्ण बात सिखाई है कि यह कोई तकनीक नहीं है यह दिमाग में है महान ट्रेडर की महान मानसिक्ता उसके दिमाग में पैदा होती है वही से आप शुरू करते हैं मैंने कुछ नहीं सीखा पहले 2-3-4 वर्षों में क्यूंकि हम नहीं करते हैं हम अपने अकाउंड में पैसा डालते हैं हमारे पास अच्छी तवनखा वाली नौपरी होती है हम एक के बाद एक अकाउंड खाली करते हैं हम इस कभी ना खत्म होने वाली दोराओ के नीचे दबे हुए हैं फिर एक शन ऐसा आता है हम ये दोराओ से ठक जाते हैं हम इस नाटक से ठक जाते हैं और हम बैड जाते हैं और खुद से कहते हैं ठीक है ये सब बदलने वाला है और बहुत कम लोग ऐसा कर पाते हैं बहुत कम लोग होते हैं जो खुद की इतनी इज़त करते हैं कि वे अपने ट्रेडिंग ट्रैक रेपोर्ट्स को देख पाएं वे कहां गलत हो गए थे कहां सही थे यही है जो 1% को 99% से अलग करता है लेकिन यह अच्छा है क्योंकि मुझे अपने खाते को भरने के लिए इन 99% लोगों की आवशकता है